सुनाओ moschip technologies limited अब देखिए 286.55 का प्राइस हमें देखने को मिला है और स्टॉक जो है अब वो कंसोलिडेशन मोड में चल रहा है। ना कोई एक रिटर्न जनरेट कर रहा है, ना ही लॉसेस आपको मिल रहे हैं, एक रेंज में स्टॉक चल रहा है। ऐसे में ब्रेकआउट किस तरफ आएगा, उधर की तरफ ये स्टॉक मुड़ जाए और कहीं ना कहीं आपको उसी तरफ मुड़ जाना चाहिए। तो अभी अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा रिटेल निवेशक का यही मन होगा या यही कहना होगा कि अचानक से ये रुक क्यों गया, चल क्यों नहीं रहा है बॉस, चलते रहना चाहिए, चलते रहना चाहिए। पीएसयू में तो इससे ज़्यादा रिटर्न है, बट पीएसयू में अगर आप देखेंगे ना तो खोखला चीज़ें हैं। वाकई में अगर आप देखो तो खोखला चीज़ें हैं, वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ लिक्विडिटी बेसिस पर स्टॉक चले जा रहे हैं। अदरवाइज आप ये बताइए कि फाइनेंशियल में ऐसा क्या चेंज हो गया है कि अचानक से कोई स्टॉक बत्तीस वाला 627 पर है या फिर वो लगातार दौड़े जा रहा है, जबकि पास्ट टू क्वार्टर का अगर आप देखेंगे तो ग्रोथ नॉर्मल है। तो ऐसे में सिर्फ और सिर्फ इवेंट बेस्ड जो हमें देखने को मिला है कि इंटरिम बजट, उसके बाद इलेक्शन और एंड उसके बाद फुल बजट, उस वजह से ये एक्शन है, इवेंट बेस्ड प्ले किया जा रहा है। आफ्टर फाइव ईयर ये इलेक्शन आता है और उसी टाइम ये बजट है, सो दैट ये इवेंट बेस्ड है, नॉट फंडामेंटल बेसिस रैली नहीं है पीएसयू के अंदर। तो आप उसको जो है ना एक अच्छी खासी रैली नहीं कह सकते। यहाँ पर moschip की जो बात है, एक नए सेक्टर का जन्म है इंडिया के अंदर, जो नीड है, जो यूएस कर रहा है, जो यूएस की तरीके से इंडिया भी आगे बढ़ रहा है। यूएस भी चाह रहा है कि यूएस के अंदर चिप्स बने, या ताइवान से वो बाकी में यहाँ पर जो है ना ज़्यादा यहाँ पर जो है इंपोर्ट करता है। सो दैट ये सारी बातें हैं, बट हर कंट्री चाह रही है कि इस चीज़ में आगे बढ़े, लेकिन कुछ ही कंट्री बढ़ पाएंगी। और देखिए मेरा तो सीधा सीधा यही कहना है कि एक टाइम होगा इंटेल 1988, ये 1982 में लिस्ट हुआ था पॉइंट सिक्सटी फोर या सिक्सटी डॉलर के अराउंड, पॉइंट सिक्सटी डॉलर के अराउंड, मतलब एक डॉलर भी नहीं, पॉइंट सिक्सटी डॉलर का प्राइस। उस वक्त भी कुछ लोग कह रहे होंगे जब ये एक डॉलर का हुआ 1988 में तीन जून को इसका भाव जो है ना वो एक डॉलर आया इंटेल के स्टॉक का। उस वक्त भी लोग यही कह रहे होंगे और कोई आगे का प्रिडिक्ट नहीं कर रहा होगा। और उसने यहाँ पर ना जैसे ही इंटेल थोड़ा सा बढ़ा होगा ना वो बेच बाच कर निकल गया। बट आज के टाइम इंटेल कहाँ पर है सबको पता। आज के टाइम अगर आप एएमडी देखिए जो 10 से 20 डॉलर में यहाँ पर जो है खुश हो गया होगा, वो 20 डॉलर पे बेच दिया होगा, बट एएमडी 100 डॉलर के ऊपर है। आप देखेंगे एनवीडिया में कुछ ऐसे ही हुआ होगा। तो हर जगह होता है, लेकिन एक मेंटर की ज़रूरत पड़ती है इसमें। वही चीज़ मैं आपसे कह रहा हूँ कि अगर एक नया यहाँ पर जो है ना सेक्टर है तो उसमें नया पैसा भी आएगा और पैसा बनेगा भी। आगे चलकर एक यहाँ पर जो है ना जो रेस चल रही होगी उसके अंदर बहुत सारे कंपनियां दौड़ रही होंगी। आगे चलकर एक यहाँ पर जो टाइम आएगा उसमें से कुछ कंपनियां ही आगे बढ़ पाएंगी और जो ख़राब कंपनियां हैं वो पीछे रह जाएंगी। ये आगे चलकर होगा। तो उसमें आपका जो एक इन्वेस्टमेंट होगा वो किस कंपनी की तरफ होगा ये फ्यूचर बताएगा वो कंपनी किधर की तरफ मुड़ने वाली है, ये आगे चलकर बताएगा, क्योंकि सेक्टर नया है, नई नई कंपनी होंगी, रेस लगेगी, लेकिन उसमें से कुछ ही इंटेल बन पाएंगी, बाकी सब पीछे रह जाएंगे। एंड स्टिल अभी भी आपने जो है ना वो कोई छोटा मोटा रिटर्न नहीं कमाया। और स्टॉक देखिए पाँच परसेंट के सर्किट में है और पाँच परसेंट में कोई ट्रेडिंग नहीं होती है, सीधी सी बात ये है। तो यहाँ पर ना ट्रेडिंग पर्पस से तो ये स्टॉक दिख ही नहीं रहा है। दूसरी बात यहाँ पर जो है ना ज़्यादा भागना भी अच्छा नहीं। आप यहाँ पर क्या करिएगा, फंडामेंटल यहाँ पर जो है ड्राइवन स्टॉक रहेगा। आपके सेक्टर में जो ये कंपनी आती है सेमीकंडक्टर, उसमें सबसे बड़ा फैक्टर रहेगा अर्निंग्स का, फाइनेंशियल का। और यहाँ पर फाइनेंशियल ग्रोथ जो है ना वो एक एक्सट्रीम ग्रोथ रहेगी एक टाइम पर इंडिया में, तो इस सेक्टर में डर नहीं है, ठीक है ना। पीएसयू अलग है, ये चीज़ अलग है, इस बात को समझो। यहाँ पर जो है ना ये नया सेक्टर है और अनलिमिटेड यहाँ पर जो है ना कुछ टाइम तक ग्रोथ रहने वाली है। तो ये, ये चीज़ ना समझना चाहिए। प्रिडिक्ट करिए आगे का, ना कि ये देखिए कि मुझे ये स्टॉक डबल क्यों नहीं हो रहा मेरा अभी, या तीन क्यों, तीन गुना क्यों नहीं हो रहा, उसके पीछे रीज़न भी तो चाहिए। अभी क्या है, गवर्नमेंट ऑर्डर्स मिले, गवर्नमेंट ऑर्डर से ये तो पता चल गया कि गवर्नमेंट ऑर्डर कोई फालतू में मिले नहीं होंगे, कुछ यहाँ पर जो है ना जानकार बैठे होंगे, वो कंपनी सेलेक्ट करते हैं। कंपनी को सिलेक्ट यहाँ पर जो है ना पास्ट एक्सपीरियंस को देख के किया जाता है, बिजनेस को देख कर किया जाता है, तब जाकर कंपनी सेलेक्ट करते हैं। सो दैट एक यहाँ पर कंपनी की वैल्यू हमें पता चल रही है। ये पहली बात नोट करना चाहिए आपको। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो नोट करने वाली है और इन्हीं के बेसिस पर आगे चलना है, क्योंकि कंपनी अगर आप पूछेंगे तो कितनी कंपनी यहाँ पर आती हैं, इस सेक्टर से कितनी कंपनियां बिलोंग करती हैं, कुछ नहीं करती हैं। तो वो सारी बात है ना इंपॉर्टेंट है। आगे क्या होगा, फाइनेंशियल इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है ना। अभी तो डील डील मिल गई, बट फाइनेंशियल इंपॉर्टेंट है। आगे जो वैल्यू आपकी बनेगी वो फाइनेंशियल बेसिस पर ही तो बनेगी। और अभी हाल फिलहाल में बजट आ रहा है, यहाँ पर सीतारमन जी क्या बोलेंगी सेमीकंडक्टर के ऊपर, कितना यहाँ पर जो है ना एलोकेट करती हैं, केपेक्स यहाँ पर करती हैं सेमीकंडक्टर के अंदर। देखते हैं यहाँ पर क्या मतलब राहत देते हैं, कितना यहाँ पर बेनिफिट मिलने वाला है सेमीकंडक्टर कंपनीज को, आगे की रणनीति क्या है, कुछ ना कुछ तो यहाँ पर जो आएगा बजट के अंदर। और इस पर ध्यान भी है गवर्नमेंट का। तो यहाँ पर जो है ना अभी हाल फिलहाल में कोई बहुत बड़ा डर नहीं लगता। हालांकि स्टॉक ज़्यादा भाग चुका है, वैल्यूएशन थोड़ी सी महंगी है, तो उस वजह से ऊपर नीचे हो सकता है, बट आगे का सोचिए। ये दो चार दिन चिंदी चोरी वाले यार ये मत करिए, ये ये ना बहुत बेकार लगता है। ये एक दो दिन वाली कहानी नहीं है, मैं ऑलरेडी आपसे कह चुका हूँ, ये एक लंबे वक्त वाली कहानी। और राइट प्राइस ना बहुत बढ़िया वाला वो आपके हाथ से निकल चुका है। एक टाइम था जब क्रेजी नहीं था उस बारे में, एक दो ऑर्डर आए, स्टॉक चल पड़ा, तब यहाँ पर सब कूद कर आए। पहले क्या होता है, जब स्टॉक खड़ा रहता है ना कोई खरीदता नहीं है, तो वो हर निवेशक की प्रॉब्लम है। ये है मार्च 2024 में आप देखिए लगातार जो आपकी अर्निंग्स बढ़ रही है, बट उस तरीके से नहीं बढ़ रही है जो आपकी जो एक वैल्यू है ना, पाँच हज़ार करोड़ की कंपनी है, बट प्रॉफिट कितना है, दस करोड़ का सिर्फ। तो इस बात को समझिए, इसको इंक्रीज होना पड़ेगा तब जाकर स्टेबिलिटी आएगी। ऐसे नहीं हवा में सारी बातें हो जाती हैं। आप इस बात को समझिए, वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा हो गई, ऊपर नीचे स्टॉक हो जाएगा बॉस, आपके रिटर्न इधर उधर हो जाएंगे।
अगर ऐसा रहा तो। तो आगे सारी चीज़ें जो है ना फाइनेंशियल पर डिपेंड होना पड़ेगा। अभी तो न्यूज़ बेस्ड पर डिपेंड है और कंपनी का नया जन्म है, गवर्नमेंट साथ दे रही है। ये सारी चीज़ें जो है ना अभी आपके जो 293 का जो प्राइस दिख रहा है उस समय यहाँ पर जो है ना फैक्टर इन हो चुका है। अब आने वाला टाइम बताएगा कि क्या है नई चीज़ें। एंड आप सुनना चाह रहे होंगे वो पाँच जुलाई को आ, क्या हुआ ईजीएम में, तो भैया आपको बताते बताते मैं ही भूल गया कि मुझे उसमें जो है ना कनेक्ट होना है, ज्वाइन करना है, तो मैं भूल गया। और बाहर जब खंगाला तो ईसॉप्स के ऊपर ज़्यादा बात चली, ईसॉप्स और पुराने जो मुद्दे हैं उनके ऊपर ज़्यादा बात चली, कुछ नई चीज़ खास निकल कर नहीं आई है। तो ये <laughs> एक बात है, अदरवाइज मैं ईजीएम को ज्वाइन नहीं कर पाया, ये चीज़ है। हालांकि कोई सरप्राइजिंग चीज़ भी नहीं आई, बट हाँ कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ के लिए बहुत कुछ कर रही है, सो दैट ये एक समझ में आ रहा है। और हाँ अगर एम्प्लॉय खुश है तो कंपनी भी आगे जो है ना वो तरक्की करती है। जहाँ एम्प्लॉय खुश नहीं होते वहाँ कंपनी का कोई रोल नहीं, जहाँ मैनेजमेंट ख़राब है उसको कोई मतलब नहीं। मैनेजमेंट चाह रहा है कि यहाँ पर जो है ना एम्प्लॉय ज़्यादा अच्छा करें तो यहाँ पर ना करे जा रहे हैं, उनकी तरफ से स्टेप लिए जा रहे हैं। 551 का यहाँ पर पी रेशियो चल रहा है, three thirty sorry thirty three point fifteen का यहाँ पर जो है ना आपको इंडस्ट्री भी देखने को मिल रहा है, सो दैट उसके कंपैरिजन वैल्यूएशन हाई है। बट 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 यहाँ पर जो है ना यही बात आ जाती है कि अभी ना ये आईटी सॉफ्टवेयर का इंडस्ट्री पी देखने को मिल रहा है, सेमीकंडक्टर का तय नहीं है अभी कोई, ठीक है ना। तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा यहाँ पर कंफ्यूजन है कि ये तैंतीस पॉइंट पंद्रह का जो पी रेशो इंडस्ट्री पी वो ठीक है या नहीं है। तो अभी भी मैं स्टिल अभी बताता हूँ कि ये ना ये थोड़ा सा ठीक नहीं लग रहा है। बट बहुत सारी कंपनियाँ हैं जो कि यहाँ पर जो है ना प्रोडक्ट इंजीनियरिंग और इसमें आती हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है ना इसका आना ठीक भी है। जैसे के पी I T take उसके खुद के सॉफ्टवेयर भी हैं, डिज़ाइनिंग का भी है, टेस्टिंग का भी है, सब कुछ है। तो ऐसी ही कंपनी कुछ अपनी जो है ना वो moschip है सेमीकंडक्टर के अंदर, तो वो भी आ रहे हैं सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी में, ये भी आ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें ना ठीक बैठ रही हैं, मतलब ठीक है एक हिसाब से। और अगर इस हिसाब से देखा जाए तो वैल्यूएशन काफ़ी हाई आ चुकी है और सारी जो बातें जो अच्छी खबरें हैं वो पचा ली गई हैं, एक्चुअल में डाइजेस्ट हो चुकी हैं इस प्राइस के अंदर, कोई नई चीज़ नहीं है अभी। एंड लास्ट देखिए बहुत ज़्यादा डिमांड मत करिए हायर साइड जाने की कि उसकी कोई रीज़न नहीं है। आ जाए तो एक अलग बात है, मुझे उसका कोई मतलब नहीं है, आ जाए आ जाए, बट वो लिक्विडिटी बेसिस पर होगा और कुछ नहीं होगा, ठीक है ना, फंडामेंटल बेसिस पर नहीं होगा वो चीज़। वो एक स्टॉक प्राइस में अभी पाँच सौ रुपये हो जाए, ठीक है ना, बट वो लिक्विडिटी बेसिस पर होगा, फंडामेंटली उसके अंदर कोई बदलाव नहीं आया होगा कंपनी के अंदर, तो वो थोड़ा सा रिस्की लगता है, ठीक है ना। हालांकि इसके जैसी कोई कंपनी है नहीं, एक मजबूत एक यहाँ पर जो है ना जो दिख रहा है ना moschip, ऐसा कोई और कोई एक प्रेजेंटेड स्टॉक अभी आपके सामने देखने को नहीं मिला है। स्टॉक बहुत सारे देखने को मिले जाएंगे सेमीकंडक्टर वाले, बस ऐसा स्टॉक नहीं देखने को मिला। गवर्नमेंट भी साथ दे रही है कंपनी का, तो ये एक अच्छी बात है। तो बस इस पर नज़र रखिए, गवर्नमेंट क्या कर रही है ज़रा इस पर भी ध्यान दीजिए। बाकी देखते हैं किसी कोई कंपनी यहाँ पर ऑटो कंपनी आकर इनको कोई ऑर्डर वॉर्डर दे तो, तो भैया बात बने भी। आगे इंडिया के अंदर सेमीकंडक्टर की बात तो बहुत कर रहे हैं, बट आगे बढ़कर ऑर्डर देने के लिए डोमेस्टिक कंपनियां नहीं निकल कर आ रही हैं कि चलो डोमेस्टिक कंपनी एक सेमीकंडक्टर डिज़ाइन करती है जो उसको ऑर्डर दिए जाए, तो वो एक ना थोड़ा सा खल रहा है। और सबसे बड़ा ऑर्डर कहीं ना कहीं ऑटो कंपनियों से ही आ सकता है शुरुआती में, क्योंकि ऑटो ही है यहाँ पर, अभी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का यहाँ पर इतना बड़ा रोल नहीं है। बट देखते हैं यहाँ पर गवर्नमेंट क्या करती है। बहुत बड़ा यहाँ पर सेक्टर है और ऊंच नीचे स्टॉक के प्राइसेस में तो ज़रूर हो गई, ऐसा हो ही नहीं सकता। जिस तरफ भी ये प्राइस तोड़ देगा, ये ऑल टाइम हाई का, अगर ये ऑल टाइम हाई ब्रीच हो जाए, यानी कि ये आपका जो प्राइस है 320 325 के अराउंड है, अगर ये टूट जाता है 320 के अराउंड ये टूट जाता है तो फिर एक, एक अपसाइड आपको सीधी सी बात है देखने को मिलेगी। आरएसआई भी आपका जो है ना यहाँ पर ना कंसोलिडेट करते करते 62 63 पर आ चुका है, तो वो जो बहुत ओवरबाउट था वो अब न्यूट्रल हो चुका है यहीं पर बैठे बैठे। अब समझ रहे हैं ना कि स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है बट उससे आरएसआई में कूल ऑफ आ गया, ये एक अच्छी बात है या नहीं है। लेकिन अगर ये लो टूटता है, ये 160, 157, तो बॉस एक सॉरी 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 260, दो टू फिफ्टी सेवन, तो फिर एक डाउन साइड आ सकती है और वो बॉस आपको जो है 200 तक लेकर आ सकते हैं, बिकॉज ऑफ आपका मूविंग एवरेजेस जो है वो वहीं पर है। तो मुझे लगता है कि 200 225 की रेंज में ये स्टॉक वापस आ सकता है, तो उधर यहाँ पर जो है ना देखना है, तो अपने को यही देखना है भैया। और अभी तो हाल फिलहाल में ये जितना भी न्यूज़ था वो तो डाइजेस्ट कर लिया, तो कोई नई तेज़ी की डिमांड मत करिए, बट आगे का प्रिडिक्ट करिए कि इंडिया सेमीकंडक्टर में कैसे ग्रो करेगा और क्या चीज़ें होने वाली। अगर आपने ये प्रिडिक्ट कर लिया तो आपने समझिए कि पूरी जंग जो है ना वो जीतना स्टार्ट कर दिया मार्केट के अंदर। कोई और आपकी तरह जब करेगा ना तब तक वो बहुत आगे निकल जाएगा स्टॉक्स, तब तक आप रिटर्न कमा लेंगे। तो ये अंतर रहेगा, डाइवर्जेंस रहेगा। और मैं तो ऑलरेडी कह रहा हूँ कि पीसीबी बोर्ड और सेमीकंडक्टर, बस इन दो कंपनी पर आगे आईटी में ध्यान दीजिएगा, क्योंकि अपने यहाँ सर्विस कंपनियां हैं, सर्विस कंपनियां में अच्छे खासे बूम आ गया। अब एआई कंपनीज का टाइम है, देखते हैं एआई में कौन आगे बढ़ता है, विप्रो बढ़ती है या फिर क्या यहाँ पर जो है ना आपका जेंसर बढ़ता है, कौन बढ़ेगा देखते हैं। मतलब नई नई चीज़ें आ रही हैं, ये देखते हैं। बट ये एक एक्सट्रीम चीज़ है, तो इस पर ध्यान, इन चीज़ों पर ध्यान दीजिए, ना कि प्राइसेस पर। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। एक बार निवेश से पहले या बेचने से पहले अपने ब्रोकर एडवाइस से जरूर सलाह लीजिए या खुद की स्टडी करिएगा, उससे बेहतर कुछ भी नहीं है। तो आप दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।